Welcome to PrAcademy my dear student, this is Pranav Kumar और आपका स्वागत है हमारे PrAcademy में। हमने ये कोर्स लॉन्च किया है जो कि ugc net commerce paper 2 का है। जो भी बच्चे एमकॉम क्वालिफाइड हैं, मतलब एमकॉम पास कर चुके हैं या परसुइंग है, और उनका एम्बिशंस है, उनका सोच है कि वो असिस्टेंट प्रोफेसर्स बने, तो उन्हें क्वालिफाई करना होगा ugc net या JRF। तो मैं ये कोर्स लाया हूँ मेरे प्यारे बच्चों, और मैंने तमाम स्टडी प्लान अपने प्रीवियस वीडियो में डाल रखा हूँ। कृपया हमारे प्रीवियस वीडियो को चेकआउट करिए। चेकआउट करने के लिए आप PrAcademy के प्लेलिस्ट में जाइए। प्लेलिस्ट में जाने के बाद आपको मिलेगा ugc NET commerce paper 2 के नाम से। वहाँ पर पूरा का पूरा सिलेबस और स्टडी प्लान मैंने फुल लेंथ में डिस्कस कर रखा हूँ। बच्चे वहाँ पर जाकर आप देख लो। और ये ugc net commerce paper 2 का कोर्स उन बच्चों के लिए है जो एमकॉम परसुइंग है या तो एमकॉम पास कर चुके हैं, ठीक है। तो बाकी और बच्चे इस पर टाइम वेस्ट ना करें। अगर आप नॉलेज के बेसिस से पढ़ना चाहते हैं तो पढ़ सकते हैं, लेकिन ये कोर्स प्रॉपरली उन बच्चों के लिए है जो एमकॉम परसुइंग है या एमकॉम पास है और असिस्टेंट प्रोफेसर की तैयारी कर रहे हैं और ugc net या JRF qualify करने की कोशिश कर रहे हैं। तो पेपर 2 में कुल 10 कंटेंट है, 1 से लेकर 10 कंटेंट है। सारा स्टडी प्लान डिस्कस कर रखे हैं, प्रीवियस वीडियो को देख लो। ये आपका यूनिट 1 है जिससे मैं शुरुआत कर रहा हूं, जो कि है income tax and corporate tax planning. जैसा कि मेरे प्यारे बच्चों, बजट हो गया है पास, फर्स्ट फरवरी में बजट पास हो गया है, ठीक है। बजट के भी डिटेल एनालिसिस एक संक्षिप्त शब्दों में विथ एक डिस्क्रिप्टिव शब्दों में मैं उसको पेश कर रखा हूँ, समझाने की पूरी कोशिश किया हूँ। आप वहाँ पर जाके प्रीवियस वीडियो में चेक कर लो। ये भी आपको मिलेगा PrAcademy के प्लेलिस्ट में ugc net commerce paper 2 में, ठीक है। तो पहला आपको ugc net commerce paper 2 में इंट्रोडक्शंस मिलेगा, जहां पर सिलेबस के साथ साथ स्टडी प्लान डिस्कस है। फिर सेकंड वीडियो आपको मिलेगा बजट पर, उसको भी देख लें। वो देखने के बाद आप हमारे income tax and corporate tax planning का जो चैप्टर जो मैं आज के दिन स्टार्ट कर रहा हूं मेरे प्यारे बच्चों, उसमें जुड़ जाए। Income tax के बाद तमाम सारा का सारा दसों कंटेंट हम इस PrAcademy के प्लेटफॉर्म पर पढ़ाएंगे और आपको तमाम सारा सुविधा, सारे प्रीवियस ईयर क्वेश्चन, सारे इंपॉर्टेंट कंटेंट, सारा का सारा तमाम चीज़ आपको PrAcademy के माध्यम से मैं प्रणव कुमार आपको प्रोवाइड करवाऊंगा, जिससे आपके आने वाले जून 2022 के ugc net के एग्जाम फर्स्ट अटेम्प्ट में क्वालिफाई हो जाए।
ठीक है मेरे प्यारे बच्चों, तो चलिए आपका स्वागत है PrAcademy में। ugc net commerce paper 2 unit हम पढ़ रहे हैं 1, जिसमें हम रखे हैं income tax and corporate tax planning. हम ugc net के यूनिट 1 के अनुसार नहीं चल रहे, हम अपना यूनिट 1 बनाए income tax and corporate tax planning. तो हम आज के दिन क्या पढ़ेंगे मेरे प्यारे बच्चों? आज के दिन हम पढ़ेंगे some basic concept of income tax. जैसे कि मैंने हेडिंग दिया Income tax कॉन्सेप्ट, ठीक है, Income tax कॉन्सेप्ट। इसमें हम लोग पढ़ेंगे मेरे प्यारे बच्चों, सबसे पहले पढ़ने से पहले ये देख लें कि हमारा ugc net प्रीवियस ईयर में कौन-कौन से ऐसे टॉपिक है जिससे ज़्यादातर क्वेश्चंस एराइज कर रखा है, ठीक है। तो उसके कुछ हाईलाइट्स पॉइंट्स हैं, इसको देखें। Topic from which question ask, जिससे ज़्यादा आ चुका है। जैसे पहला है टर्म्स एंड कंडीशंस, जिसमें इनकम के बारे में सेक्शंस पूछा गया है मेरे प्यारे बच्चों। आप प्रीवियस ईयर में मैं आपको करवाऊंगा, दिखाऊंगा आपको। सेक्शन से क्वेश्चन आया है, सेक्शन का क्वेश्चन कैसे आता है, मैच the column करके, ठीक है। इनकम से क्वेश्चन आया है, एसएससी से क्वेश्चन आया है, असेसमेंट ईयर से आया, प्रीवियस ईयर से आया। बहुत बच्चे आज भी कंफ्यूज है असेसमेंट ईयर और प्रीवियस ईयर को लेके, नहीं होना चाहिए कंफ्यूजन। और PrAcademy में हो तो आपको कंफ्यूजन तो होगा भी नहीं। और सेकंड कंटेंट में when income of previous year, इससे बहुत क्वेश्चन आया, कितनी बार नहीं क्वेश्चन आया मेरे प्यारे बच्चों कि वैसे कौन से इंडिविजुअल हैं जिनका प्रीवियस ईयर में ही हम टैक्स ले लेते हैं, वो है when income of previous year is assessable in previous year itself, मतलब प्रीवियस ईयर का इनकम प्रीवियस ईयर में ले लेना है। Third, computing, uh, computing of taxable income and tax liability. भैया ये तो बहुत बड़ा मुद्दा रहता है। और इस बार आपको प्यारे बच्चों आपको पता होगा कि इस बार, uh, स्लैब रेट में कोई भी चेंजेस नहीं हुआ है। जो पिछले, uh, फाइनेंशियल ईयर का स्लैब रेट था वो इस साल भी आपके फाइनेंशियल ईयर का स्लैब रेट रहा है। तो बजट अगर आप पढ़िएगा तो 2022-2023 के लिए पढ़िएगा, ये आपका फाइनेंशियल ईयर होगा, ठीक है, जो बजट आया है, ठीक है। तो कुछ भी नए चेंजेस जो बजट के अकॉर्डिंग Income tax में होगा उसको भी मैं आपको समझाते हुए चलूंगा, ठीक है। लेकिन हम ये बजट वाले फाइनेंशियल ईयर को लेके नहीं चलेंगे, आप ध्यान रखना, ध्यान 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 देना। हम जो फाइनेंशियल ईयर जो लेके चलेंगे वो हम लेके चलेंगे 2021 टू 2022, इस ईयर को हम असेसमेंट ईयर मान के चलेंगे, ठीक है। वैसे तो आपको समझाएंगे असेसमेंट ईयर क्या होता है, प्रीवियस ईयर क्या होता है, लेकिन थोड़ा सा भी दिमाग में रख लो, अभी आपको कुछ भी नहीं पता है। मैं जान कर, मैं ये समझ के पढ़ा रहा हूँ कि आज मतलब आप एमकॉम में अभी एडमिशन लिए हुए हो, आप first semester, second semester, third semester में हो, और आप नन्हे मुन्ने प्यारे बच्चों आपको कुछ भी कॉन्सेप्ट नहीं पता है, बेसिक लेवल से चलेंगे, ठीक है। जिससे हमारे जो बच्चे परसुइंग है, जो बच्चे कॉलेजेस में पढ़ रहे हैं, उन्हें क्वालिटी एजुकेशन नहीं मिल पा रहा है, बढ़िया से तैयारी नहीं कर पा रहे, वैसे एरिया में रहते हैं जहाँ पर ईजिली उनके पास, अ, मटेरियल अवेलेबल नहीं हो पाता है, तो PrAcademy में जल्द से जल्द उन बच्चों को जोड़ने की कोशिश करें, धड़ाधड़ धड़ाधड़ PrAcademy को ज़्यादा से ज़्यादा उन बच्चों को शेयर करो जो ugc net की तैयारी कर रहे हैं, जो उनके लिए बेनिफिशियल होगा, क्योंकि कोर्स है फुल टू फ्री, ठीक है, कोई भी चार्जेस नहीं लिया जा रहा है PrAcademy के द्वारा। तो ये बेस्ट कंटेंट उन बच्चों तक जाए जिनके पास ई कंटेंट बढ़िया नहीं पहुंच रहा है, मटेरियल अच्छा नहीं पूछ रहा, पहुंच रहा है, बुक पूरा धारा का धारा मोटा मोटा बुक पड़ा हुआ है लेकिन समझ में नहीं आ रहा कौन सा पढ़े कैसे पढ़े, सिलेबस इतना लेंदी है, कैसे कवर करें, कैसे मार्क्स गेन करें, ये सारा तरीका सारा चीज़ मैं आपको समझाऊंगा, क्योंकि मैं भी ugc net qualified हूँ। मैं आज की डेट में मेरे प्यारे बच्चों, मैंने कितने बार भी ugc net qualified किया है, one attempt, two attempt, many attempts ugc NET qualified किया। तो मैं आपको एक सरल रास्ता बताऊंगा, ज़्यादा बुक पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, PrAcademy से जुड़ते रहें, PrAcademy के वीडियो देखते रहें, आपको वन अटैम्प्ट में ugc net और JRF दोनों क्वालिफाइड होगा मेरे प्यारे बच्चों, ये वादा है मेरे से, मेरे तरफ से। तो 2021-22 के असेसमेंट ईयर को लेके चलेंगे, बस ये दिमाग में रखना तमाम, और कोई बात नहीं रखना। अगर जो बच्चे एम कॉम पास है, जिनको लग रहा है कि बहुत नॉलेज है हमको, अच्छी बात है, आपको नॉलेज है, होना भी चाहिए क्योंकि आप एम कॉम पास है, आप पढ़ रखे हो। लेकिन जब भी PrAcademy में कोई भी सेशन आप पढ़ रहे हो, कोई भी PrAcademy में कोई भी टॉपिक आप पढ़ रहे हो, तो दिमाग को कर दो खाली। क्यों? क्योंकि कोई नया चीज़ को अपने ब्रेन के अंदर एंटर करने के लिए पुराने ख्यालात को हटाना पड़ता है, नहीं तो कॉन्ट्राडिक्शन हो जाएगा। और एक बार ये कॉन्सेप्ट का कॉन्ट्राडिक्शन हो गया तो कॉन्सेप्ट क्लैरिटी खत्म हो जाएगा और फिर आप क्या होगे, कंफ्यूजन में ज़िंदगी जियोगे, ठीक है। तो जब भी आप PrAcademy के कोई भी कोर्सेस और कोई भी टॉपिक्स को आप देख रहे हो ugc net के, कॉमर्स के, तो ब्रेन को खाली कर दो, आराम से समझो इस चीज़ों को, फिर एनालाइज करो। अगर कोई दिक्कत है तो आप हमें कमेंट करो, ठीक है। तो तमाम वे सब टॉपिक जो आपके एग्जामिनेशन में पूछेगा मेरे प्यारे बच्चों। लास्ट ये है कॉन्स्टिट्यूएंट ऑफ टैक्स लायबिलिटी, जिसमें सेस, सरचार्ज और Income tax की बातें हम लोग करेंगे मेरे प्यारे बच्चों। तो सबसे पहले तो हम इंट्रोडक्शंस करेंगे, कुछ सम बेसिक्स चीज़ों का, छोटी छोटी बातों को समझेंगे आज की क्लास में। चलिए, तो हमारा Income tax इंडिया में कैसे इम्पोजिशन हुआ, कैसे आया, तो हम यहाँ पर देखेंगे imposition of imposition of income tax in India, imposition of income tax in India. एकदम ध्यान से समझना, प्यार से समझना, ईमानदारी से समझना, फुल कंसंट्रेशन के साथ समझना। आपको पता है मेरे प्यारे बच्चों कि हमारा देश जो भारत है वो एक फेडरल हमारा देश जो भारत है वो एक फेडरल यूनियन है। फेडरल यूनियन मतलब सेंट्रल गवर्नमेंट भी यहाँ पर है और यहाँ पर स्टेट गवर्नमेंट भी है। बात समझ में आता है। हमें यहाँ पढ़ना है Income tax इंडिया में कैसे इम्पोज हुआ। तो अभी हमें समझना है भारत के बारे में, ठीक है। इंट्रोडक्शन क्लास है भारत के बारे में। तो भारत क्या एक फेडरल यूनियन है जहाँ पर सेंट्रल गवर्नमेंट और स्टेट गवर्नमेंट दोनों एग्जिस्ट करता है। तो ये क्या है, फेडरल यूनियन ऑफ स्टेट। हमारा भारत क्या है, फेडरल यूनियन ऑफ स्टेट, जहाँ पर central government as well as state government exist करते हैं, जो कि डिफाइंड है आपके आर्टिकल 245 से 245 टू 255 में, ठीक है मेरे प्यारे बच्चों। और हमारे तीन लिस्ट भी है, थ्री लिस्ट, तीन विषय जिसको हम कहते हैं। वो थ्री लिस्ट क्या है मेरे प्यारे बच्चों? वो थ्री लिस्ट है आपका union list, union list, state list और यूनियन लिस्ट, स्टेट लिस्ट और कॉन्करेंट, कॉन्कुरेंट लिस्ट, जिसको हम हिंदी में कहते हैं समवर्ती सूची, ठीक है। तो पहला हो गया यूनियन लिस्ट, सेकंड हो गया स्टेट लिस्ट, थर्ड हो गया concurrent list. Union list, union list पर कोई भी चेंजेस लाने का अधिकार किसके पास होता है? सेंट्रल गवर्नमेंट के पास। स्टेट लिस्ट पे कोई भी चीज़ चेंजेस लाने का अधिकार किसके पास होता है? State government. कॉन्करेंट लिस्ट में कोई भी चीज़ों को सुधार लाने का काम आ, आ, किसका हक होता है? Central government as well state government दोनों का। लेकिन अगर कोई कंडीशन में मान लो सेंट्रल गवर्नमेंट और स्टेट गवर्नमेंट में कोई विवाद हो जाता है, कॉन्ट्राडिक्शन होता है, तो सेंट्रल गवर्नमेंट का डिसीजन प्रायोरिटी में लिया जाता है और उन्हीं की बात चलती है, ठीक है। अब आपको ये फाइंड आउट करना है, ये होमवर्क आपका रहेगा मेरे प्यारे बच्चों कि यूनियन लिस्ट में कौन-कौन चीज़ें आते हैं, स्टेट लिस्ट में कौन-कौन सा चीज़ आता है, कंकरेंट लिस्ट में कौन-कौन सा चीज़ आता है। जस्ट फॉर एन एग्जाम्पल बता दो, कंकरेंट लिस्ट में एजुकेशन आता है। इससे के लिए शिक्षा के विषय पर स्टेट गवर्नमेंट और सेंट्रल गवर्नमेंट दोनों राय यहाँ पर बना सकती है और अपना विचार रख सकती है। अगर दोनों के बीच में कॉन्ट्राडिक्शंस आता है तो सेंट्रल गवर्नमेंट जो राय दी है, जो अ, मतलब व्यूज़ रखे हैं, उनकी बातें यहाँ पर चलेगी। आगे बढ़ते हुए हम यहाँ पर बता दें कि जो एंट्री नंबर है 82, एंट्री नंबर 82 आपके Income tax एक्ट में है, एंट्री नंबर 82, जहाँ पर आपको ये बताया गया है taxes on income, taxes on income, income पर टैक्स लगना है other than agriculture income, other than agriculture income, agriculture income को छोड़कर इनकम पर जो टैक्स लगता है उसके आपके एक्ट एंट्री नंबर 82 में ये डिफाइन है, ठीक है। Income tax क्या है मेरे प्यारे बच्चों, Income tax को समझते हैं।
Income tax क्या है, ध्यान से समझिएगा, सब बेसिक चीज़ें अभी चल रहे हैं। Income tax क्या है, Income tax किस पर लगता है, कैसे लगता है, क्या है? तो Income tax क्या है, एक टैक्स है। Income tax क्या है मेरे प्यारे बच्चों, Income tax एक क्या है, टैक्स है, जो कि क्या होता है, लेविड होता है। किस पर लेविड होता है, इंडिविजुअल्स पर लेविड होता है। तो tax levied on, tax levied on किस पर, टोटल इनकम पर। जो इंडिविजुअल टोटल इनकम जो कमाता है उस पर ये लेविड होता है। और वो टोटल इनकम कब का होना चाहिए, प्रीवियस ईयर का। कब का होना चाहिए, प्रीवियस ईयर। ठीक है, अब ये प्रीवियस ईयर क्या है अभी नहीं बताएंगे, धीरे धीरे चीज़ों को सीखेंगे। तो Income tax होता है क्या कि income tax is a tax जो कि लेविड होता है, लागू होता है ऑन टोटल इनकम। किस पर, पूरा का पूरा टोटल इनकम जो आप कमाते हो, वो टोटल इनकम कब का होना चाहिए, प्रीवियस ईयर का होना चाहिए, असेसमेंट ईयर का नहीं, प्रीवियस ईयर का। क्योंकि प्रीवियस ईयर, पिछले ईयर में जो आप कमाते हो उसी का टैक्स आप फाइनेंशियल ईयर में देते हो। ठीक है, अब ये बात अगर नहीं समझ में आ रहा है, नहीं डाइजेस्ट हो रहा है, तो जब प्रीवियस ईयर और असेसमेंट ईयर पढ़ा देंगे तो यहाँ पर फिर से हम आ जाएंगे और इस चीज़ों को समझा देंगे। बस आप ये ध्यान रखना कि Income tax में जो टैक्स लेविड होता है वो पूरे के पूरे टोटल इनकम पर होता है। वो टोटल इनकम कब का देखा जाता है, प्रीवियस ईयर का देखा जाता है, of every person, of every person. यहाँ पर पर्सन बोला हूँ मैं, ये भी बहुत बड़ा चीज़ है। पर्सन में कौन-कौन लोग आते हैं ये भी चीज़ आगे बताएंगे। ठीक है, तो कुछ चीज़ें अभी हम आप कह रहे हैं कि अभी कह रहे हैं कि डाइजेस्ट कर लो, अभी के लिए थोड़ा सा क्या कहते हैं रट लो, जबकि हमारे क्लास में रटना मना है। चाहे मैं वो इलेवन ट्वेल्थ के बैचेस ले रहा हूँ या कोई भी बैचेस लेता हूँ, तो मैं एक बच्चों को कहता हूँ रटना नहीं है। हर चीज़ का एक समझ लॉजिक होता है, हर चीज़ का एक रीज़न होता है, उसको समझना है, क्योंकि रटना हमें नहीं है। तो income tax is a tax levied on a total income. वो टोटल इनकम कब का होना चाहिए, देखो इसको अच्छे से एक बार नोट्स आप साथ साथ बनाते रहना। Income tax क्या है, एक टैक्स है, जो कि वो टैक्स किस पर लगता है, पूरा का पूरा टोटल इनकम पर लगता है। वो टोटल इनकम कब का होना चाहिए, प्रीवियस ईयर का होना चाहिए। किसका होना चाहिए, प्रीवियस ईयर का, ऑफ एवरी पर्सन। ये पर्सन को भी डिफाइन करेंगे मेरे प्यारे बच्चों, बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है ये पर्सन। ठीक है, और सम इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस में भी मैंने ये चीज़ आपको दिखाया था, अब अगर ध्यान नहीं दिए हो तो आ जाओ यहाँ पर, मैं यहाँ पर आपको दिखाया था कि टर्म्स एंड कंडीशन कुछ कुछ डेफिनेशन से क्वेश्चन पूछता है, जैसे income, SSC, assessment year, previous year, ये तो पूछता है, पर्सन से भी क्वेश्चन पूछता है। ठीक है, कि पर्सन में कौन कौन आते हैं। ठीक है, और याद करना हर सेशंस के एक दो सेशंस के बाद एक छोटा सा क्वेश्चन भी जरूर करवाएंगे, ये देखने के लिए कि आप क्लास में कितने कंसंट्रेटेड रहते हो। ठीक है, तो चलिए आगे बढ़ते हैं कुछ नियम और कानून की तरफ। अब आपको बताते हैं composition of income tax law. हमारा इनकम टैक्स लॉ का कंपोजिशंस क्या है, तो चलिए आते हैं। Composition of income tax law, बहुत अच्छे से समझना, बहुत ही मज़ेदार यूनिट है ये। कंपोजिशंस, तो चलो कंपोजिशंस आपको बताता हूँ। सबसे पहला कंपोजिशंस, सबसे पहला कंपोजिशंस क्या है? Income tax act. Income tax act कब आया? 1961। ये विथ इफेक्ट फ्रॉम कब से लागू हुआ? एट फर्स्ट अप्रैल 1962, जिसमें 298 सेक्शंस हैं एंड 14 शेड्यूल्स हैं। ठीक है, ये तो पहला हो गया इनकम टैक्स एक्ट 1961, पहला कंपोजिशन। दूसरा कंपोजिशन क्या है? फाइनेंस एक्ट। क्या है? फाइनेंस, फाइनेंस एक्ट। ठीक है, जो अभी बजट आया मेरे प्यारे बच्चों, देखे ना बजट, वो किस के किस रूप में आया? अगर आप बजट देखोगे तो वो एप्रोप्रिएशन बिल के रूप में आया। किस रूप में आया? एप्रोप्रिएशन बिल के रूप में आया। अभी वो पेश हुआ है, पास नहीं हुआ है। पास होगा लोकसभा एंड राज्यसभा, तब जाकर वो बोला जाएगा बजट पास हो गया। ठीक है, और ये कहाँ पर होता है? By finance minister. आपको पता है बजट कौन करते हैं? बाय फाइनेंस मिनिस्टर। ठीक है, थर्ड में आता है आपका कंपोजिशन में income tax rule. Income tax rule, ठीक है, income tax rule. Income tax rule कब आया था मेरे प्यारे बच्चों? तो इनकम टैक्स रूल जब आया था 1962 में। ठीक है, कब आया था? 1962 में। और इनकम टैक्स रूल पर कौन एम्पावर करता है? CBDT, CBDT, central board of direct taxes. ठीक है, ये एम्पावर करता है, रूल बनाता है, इसी का हक में है, इसी का मतलब चलता है जो इनकम टैक्स रूल पर ये काम करता है सीबीडीटी। ठीक है, चौथा कंपोजिशंस क्या है मेरे प्यारे बच्चों? चौथा कंपोजिशन है सर्कुलर एंड नोटिफिकेशन। क्या है? Circular and notifications. Circular and notifications, ये सर्कुलर एंड नोटिफिकेशन कौन जारी करता है? सीबीडीटी जारी करता है। कुछ कुछ सर्कुलर एंड नोटिफिकेशंस डालते रहता है जिससे हमारे एसएससीज को, अब एसएससीज भी क्या है ये भी नहीं समझते आप, सब समझाएंगे। मान लो कि कोई एसएससीज है, ठीक है, तो उस एसएससीज को बार बार वार्न करने के लिए, कोई चीज़ को समझाने के लिए आ, इनका सीबीडीटी डिपार्टमेंट के द्वारा सो सर्कुलर्स एंड नोटिफिकेशन जारी होते रहते हैं। और लास्ट में फिफ्थ कॉम्बिनेशंस वो है legal decision, legal decision of court, legal decisions of court, ये आपका कॉम्पोजिशंस है। चलिए एक बार कॉम्पोजिशंस को फिर से देख लें। पहला कॉम्पोजिशन है income tax act 1961, with effect from कब हुआ था, 1 अप्रैल 1962 में, जिसमें 298 सेक्शन है और 14 शेड्यूल है। सेकंड कॉम्पोजिशन फाइनेंस एक्ट, जिसमें आया बजट अप्रोप्रिएशन बिल के नाम पर, फाइनेंस मिनिस्टर पेश की एक हज़ार पाँच सौ वर्ड्स में, बहुत ही शॉर्ट वर्ड में, और जाकर ये बिल अभी लोकसभा, लोकसभा एंड राज्यसभा में बहस होगा, फिर प्रेसिडेंट का एसेंट सहमति मिलेगा और पास होगा। फिर उसके बाद थर्ड कंपोजिशन है income tax rule. Income tax rule कब आया, 1962 में। ये रूल पर हक किसका होता है बनाने का, CBDT, central board of direct taxes. फिर circulars and notification, circular notification जारी कौन करता है, सीबीडीटी। ये किसके लिए जारी करता है, एसएससीज के लिए जारी करता है, क्योंकि उसको हेल्प मिल सके। और फिफ्थ कॉम्पोजिशन है लीगल डिसीजन ऑफ कोर्ट, ठीक है। अब आगे चर्चा करते हैं जिस पर अभी हम फाइनेंस एक्ट और बजट पर बात कर रहे थे, फाइनेंस एक्ट और बजट पर बात कर रहे थे, उसी पर चर्चा करते हैं मेरे प्यारे बच्चों, उसी पर बात करते हैं जो कि है हमारा फाइनेंस बिल बजट, जो अप्रोप्रिएशन बिल के रूप में आया, फाइनेंस बिल। अब इसके बारे में थोड़ा समझाते हैं, जो कि मैंने अभी समझा दिया था, फिर भी इस चीज़ों को समझाने की कोशिश करते हैं कि फाइनेंस बिल जो अप्रोप्रिएशन बिल बजट के नाम पर आया, फाइनेंस बिल जो अप्रोप्रिएशन बिल के नाम पर आया, जो कि क्या है, पास्ट, पास्ड बाय किसके, अब बहस चलेगा कहाँ, लोकसभा प्लस राज्यसभा, ठीक है। और after necessary recommendations, after necessary recommendations, recommendations, after necessary recommendations, Lok Sabha और राज्यसभा के नेसेसरी रिकमेंडेशंस मिलने के बाद ये प्रेसिडेंट के पास जाएगा। किसके पास जाएगा, प्रेसिडेंट के पास जाएगा, उनका मंतव्य जानने के लिए। प्रेसिडेंट्स एसेंट्स, एसेंट्स मतलब सहमति के लिए जाएगा। वहाँ पर प्रेसिडेंट करेंगे सिग्नेचर, अब जैसे सिग्नेचर करेंगे बिल हो जाएगा पास और it become पास हो जाएगा, बिल पास, इसको लिख दो bill pass, bill pass, pass, और फिर उसके बाद जाकर ये बन जाएगा फाइनेंस एक्ट, तब जाकर ये बन जाएगा फाइनेंस एक्ट। मतलब फाइनेंस एक्ट पहले किस रूप में होता है बच्चों, ध्यान से समझो, बहुत सारे बच्चे ही नहीं समझते बात को। कानून एक्ट बनने से पहले वो बिल होता है, ठीक है। वही बिल को लोकसभा राज्यसभा में घुमाना पड़ता है, वहाँ इन दोनों के राज लोकसभा राज्यसभा में पास होने के बाद प्रेसिडेंट के एसेंट्स के लिए जाता है, सहमति के लिए जाता है। प्रेसिडेंट जब साइन कर देते हैं तो वही फाइनेंस बिल फाइनेंस एक्ट बन जाता है।
ठीक है, अब हम फाइनेंस एक्ट के फर्स्ट शेड्यूल को चर्चा करेंगे, जहां जहां से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है। तो first, first schedule of first schedule to annual finance act, first schedule to annual finance, annual finance act, annual finance act. तो हम चर्चा कर रहे हैं किसका? First schedule of annual finance act, annual finance act का फर्स्ट शेड्यूल। और ये जो फर्स्ट शेड्यूल है मेरे प्यारे बच्चों, ये बटा हुआ है चार पार्ट में, divide into four parts, divide into four parts. ठीक है, चारों पार्ट्स को हम लोग क्लियरली देखते हैं क्या क्या है भैया। फर्स्ट पार्ट, फर्स्ट पार्ट में क्या है, फर्स्ट पार्ट में क्या है, ध्यान से समझना। फर्स्ट पार्ट में जो, सॉरी फर्स्ट टैक्स, टैक्स आजकल दिमाग में ज़्यादा चल रहा है, फर्स्ट पार्ट, ठीक है, Income tax रिटर्न फाइल करना भी आपको सिखाएंगे। आ, तो फर्स्ट पार्ट में क्या डि-, अ, मतलब डिस्कशन किया है, रेट ऑफ टैक्सेस, कि क्या रेट होगा, रेट ऑफ टैक्सेस एप्लीकेबल, क्या रेट ऑफ टैक्स एप्लीकेबल होगा for current assessment year, for current assessment year. Current assessment year के, के लिए रेट ऑफ टैक्सेस क्या होगा। जैसे अभी रेट ऑफ टैक्सेस आया ना, वो देखो अभी जो बजट में, अभी जो बजट में 2022 और 2023 के लिए फर्स्ट फरवरी, फर्स्ट फरवरी 2022 को क्या आया, स्लैब रेट आया कि जीरो से लेकर अढ़ाई लाख तक अभी भी नील है। हम्म? तो ये जो 1 फरवरी 2022 के लिए 22 में जो ये, अ, मतलब स्लैब रेट आया, ठीक है चेंज नहीं हुआ, लेकिन स्लैब रेट जो आया ये एप्लीकेबल किसके लिए होगा, 22-23 के लिए होगा, मतलब 22-23 असेसमेंट ईयर के रूप में काम करेगा। लेकिन आप जो इनकम कमाए हो 22-23 में तो नहीं कमाए हो, अभी 22-23 में कोई इनकम कमाया है, इनकम तो कमाया है कब, 21-22 में। तो 21-22 में कमाए हुए इनकम को 22-23 के स्लैब रेट के अनुसार हम टैक्स देते हैं। तो वही कह रहा है यहाँ पर कि फर्स्ट पार्ट में डिफाइन है rate of tax applicable for current assessment year. Current assessment year, current assessment year मतलब अभी करंट, अभी का बात करोगे तो करंट असेसमेंट ईयर कौन है, 22-23। तो 22-23 के लिए जो रेट ऑफ टैक्सेस तय किया गया है, जो कि कब तय हो जाता है, 1 फरवरी 2022 को तय हो जाता है। तो rate of taxes applicable for current year, तो current year, current assessment year, current assessment year के लिए जो रेट ऑफ टैक्सेस एप्लीकेबल होता है वो कब कहाँ डिफाइन हो जाता है, एनुअल फाइनेंस एक्ट के फर्स्ट शेड्यूल के फर्स्ट पार्ट में, ठीक है। सेकेंड पार्ट में क्या होता है सर? सेकेंड पार्ट में तो यहाँ पर डिस्कस होता है rate of tax of TDS, rate of tax, rate of tax या रेट ऑफ टीडीएस। यहाँ पर टीडीएस के रेट डिफाइन होते हैं, rate of TDS for the current financial year, for the current financial year, ठीक है। थर्ड, थर्ड पार्ट में क्या होता है मेरे प्यारे बच्चों, ये थर्ड पार्ट सारा भेद खोलता है। थर्ड पार्ट में क्या होता है, rate of calculation of income tax, rate of calculation of, calculation of income, income tax for deducting, for deducting tax from income under the head salaries, under the head salaries. अभी तो आपको समझ में नहीं आएगा अंडर द हेड सैलरीज क्या होता है, सब चर्चा करेंगे। Under the head salaries and computation of advance tax, and computation of, of advance, computation of advance tax. तो थर्ड पार्ट में क्या होता है, rate of calculation of income tax, calculation of income tax under the head salary, salary के हेड के अंदर जो आ, कितना टैक्स बनेगा उसका रेट कैसे कैलकुलेट होता है, और साथ साथ एडवांस टैक्स का कंप्यूटेशन कैसे होता है। मतलब अंडर द हेड सैलरी का टैक्स कैसे कैलकुलेट होता है प्लस एडवांस टैक्स का टैक्स कैसे कैलकुलेट होता है, वो हम लोग पढ़ते हैं first schedule of annual finance act के थर्ड पार्ट में, ठीक है। लास्ट चौथा पार्ट जो है मेरे प्यारे बच्चे, नन्हे मुन्ने पीजी के बच्चे, एमकॉम के बच्चे, आ, जो फोर्थ पार्ट है मेरे प्यारे बच्चों, जिसको हम कह रहे हैं फोर्थ पार्ट, जहां पर हम लोग डिस्कस करते हैं rate for computations, rate for computations किसका, रेट फॉर कंप्यूटिंग या computations of net agricultural income, of net agricultural, of net agricultural income, नेट एग्रीकल्चर इनकम का कंप्यूटेशन। तो चलो मेरे प्यारे बच्चों, चार पार्ट को तुरंत इजीली कैसे याद करते हैं, हम कैसे याद रखते हैं। सीधा सी बात है, फर्स्ट पार्ट में rate of tax, second part में rate of TDS, rate of tax, rate of TDS, third part में सैलरीज के अंडर, सैलरीज के under head, income under head salaries के अंदर आने वाला रेट का कैलकुलेशन प्लस एडवांस टैक्स का कैलकुलेशन। तो पहला हो गया क्या, रेट ऑफ टैक्स, प्रीवियस मतलब करंट असेसमेंट ईयर में रेट ऑफ टैक्स क्या रहेगा, पहला हो गया। दूसरा हो गया rate of TDS current financial year. तीसरा हो गया salaries and income under the head, salary के अंदर आने आने वाले चीज़ों का कैसे कैलकुलेशन करेंगे, income tax plus advance tax कैसे कैलकुलेट करेंगे। और चौथा मतलब हम लोग कंप्यूट कैसे करेंगे नेट एग्रीकल्चरल इनकम। ठीक है, चलिए कुछ डेफिनेशंस पर चर्चा करते हैं मेरे प्यारे बच्चों। कोई दिक्कत, कोई समस्या अभी तक बताओ तो आप बताओगे किस माध्यम से, कमेंट के माध्यम से। ठीक है, अब कुछ डेफिनेशंस पर चर्चा करेंगे। ठीक है, जो आपका है क्लियरली जिस पर हम बात करेंगे वो है असेसमेंट ईयर। क्या है? एसेस असेसमेंट ईयर। क्या है मेरे प्यारे बच्चों? Assessment year. यहीं पर डिस्कस करेंगे असेसमेंट ईयर और प्रीवियस ईयर। ठीक है, सॉरी असेसमेंट असेसमेंट ईयर। अब कुछ कुछ पॉइंट लिखा रहा हूँ मेरे प्यारे बच्चों, इसको देख लो असेसमेंट ईयर क्या है, तो फिर उसको डिटेल में अच्छे से समझाने की प्रयास रहेगी और आपको समझ में भी आ जाएगा। असेसमेंट ईयर का सबसे पहला बात क्या, असेसमेंट ईयर मतलब क्या होता है? First April to thirty first March, first April to thirty first March of the next year. ठीक है, first April to thirty first March of the next year. पहले सारे पॉइंट्स को लिख लेता हूँ, फिर समझाने की समझाता हूँ आपको। Income of previous year, income of previous year, income of previous year of an assessee, of an assessee taxed tax during the next following the next following assessment, next following assessment year, ठीक है। और तीसरा है मेरे प्यारे बच्चों, it is, it is always, always a period of 12 month, it is always period of 12 month, ठीक है। अब तुरंत नीचे प्रीवियस ईयर को भी लिख लेते हैं, जिससे कंपेयर करना हमारा आसान होगा और समझाना भी। प्रीवियस ईयर तुरंत समझ में आ जाएगा, सिर्फ हमको लिखने पर देरी है, सब समझ में आ जाएगा। प्रीवियस ईयर, प्रीवियस ईयर, ठीक है। इसके अंदर सर बुलेट्स पॉइंट्स लिख दीजिए। प्रीवियस ईयर में पहला previous years, previous year, previous year means previous year as defined in section 3, ठीक है। अब सेक्शन 3 में क्या डिफाइन है, सेक्शन 3 में क्या डिफाइन है कि previous year means financial year immediately M A immediately preceding, preceding the assessment year, ठीक है, समझेंगे। और क्या है, प्रीवियस ईयर वो ईयर है in which, in which income is earned, income is earned is known as previous year. जिस साल में हम, अ, इनकम को अर्न करते हैं वो इनकम, वो ईयर हमारा प्रीवियस ईयर होता है। All, all SSC required to follow, all SSC required to, all SSC required to follow financial year, all SSC required to follow financial year. अब फाइनेंशियल ईयर कौन सा होता है, 1 अप्रैल से 31 मार्च, that is first April to thirty first March, इसको ऐसे कर दो एज द प्रीवियस ईयर। इतना राम कहानी लिखा है सर, उसको समझाइएगा, बिल्कुल समझाएँगे। पहले राम कहानी भी सुन देख लो, ऐसा थोड़ी है कि बिना राम कहानी के तुमको समझ में आ जाएगा।
तो असेसमेंट ईयर प्रीवियस ईयर क्या है, ठीक है, अभी के रिसेंट सिनेरियो को देखते हुए हम इस चीज़ों को आसानी समझा देंगे। पहले तो देखो असेसमेंट ईयर, असेसमेंट ईयर अभी क्या है, अभी के समय में देखोगे तो हमारा असेसमेंट ईयर है 2022-2023, ठीक है। प्रीवियस ईयर क्या होता है, असेसमेंट ईयर से पिछले वाला, जिसको हम लिखे हैं प्रीवियस ईयर का मतलब होता है मीन्स वो फाइनेंशियल ईयर जो immediately preceding the assessment year, जो असेसमेंट ईयर से जस्ट पिछले वाला फाइनेंशियल ईयर हो। तो असेसमेंट ईयर से पिछले असेसमेंट ईयर कौन है, 2022 से 2023, उससे पिछले वाला फाइनेंशियल ईयर कौन है, 2021 से 2022, ठीक है। इस चीज़ों से समझ में आ गया। असेसमेंट ईयर कब से स्टार्ट होगा, तो 1 अप्रैल 2000, जैसे कि 22 से स्टार्ट होगा 31 मार्च 2023 तक, ठीक है। Income of previous year of an assessee tax during a next following assessment year, previous year में जो कमाया हुआ पूंजी होता उसी पर असेसमेंट ईयर में टैक्स लगता है। मतलब 21-22 में जो आदमी इनकम अर्न किया होगा, जो कमाई किया होगा, उसका टैक्स कब कहाँ लगेगा, उसका टैक्स लगेगा आपको इस असेसमेंट ईयर में। मतलब 21-22 मतलब 1 अप्रैल 2021 से लेकर 1 अप्रैल 2021 से लेकर 31 मार्च 2022 तक में आप जो कमाओगे, जो कि अभी पूरा नहीं हुआ है, तो 1 अप्रैल 2021 से लेकर 31 मार्च 2022 तक जितना भी इनकम आप जनरेट करोगे उसका टैक्स आपको कब देना है, आपको देना है 22-23 में। और 22-23 क्या, क्या कहलाएगा, असेसमेंट ईयर। और इस असेसमेंट ईयर का हम लोग टैक्स कौन से ईयर से लेते हैं, तो उसके पहले वाला फाइनेंशियल ईयर बोले तो 21-22, जो कि आपका प्रीवियस ईयर कहलाएगा। तो प्रीवियस ईयर का Income tax होता है आगे आने वाले फॉलोइंग फाइनेंशियल ईयर में, जिसको हम असेसमेंट ईयर कहते हैं। इसे लिखा हुआ income of previous year of an assessee tax during assessment year, previous year का कमाई टैक्स होता है असेसमेंट ईयर में। जैसे प्रीवियस ईयर 21-22, इसका कमाई टैक्स हो रहा है कब, 22-23 असेसमेंट ईयर में। और ये जो असेसमेंट ईयर होता है पूरे 12 मंथ का होता है, होता ही है। प्रीवियस ईयर, प्रीवियस ईयर को डिफाइन किया गया सेक्शन 3 में। सेक्शन 3 में क्या डिफाइन किया गया, प्रीवियस ईयर मीन्स वो फाइनेंशियल ईयर जो असेसमेंट ईयर से पहले आता है। तो असेसमेंट ईयर कितना है, 22-23, इससे पहले कौन सा फाइनेंशियल ईयर आता है, 21-22। 22-23 से पहले कौन फाइनेंशियल ईयर आ रहा है, 21-22। तो प्रीवियस ईयर मीन्स वह फाइनेंशियल ईयर जो इमीडिएटली, अ, असेसमेंट ईयर से पहले आता है। प्रीवियस ईयर वो ईयर होता है in which income is earned, अभी बोले प्रीवियस ईयर वो ईयर होता है जिसमें हम लोग कमाते हैं, income is earned is known as previous year. और चौथा पॉइंट कह रहा है all assessee, all assessee required to follow financial year, जो कि आपका 1 अप्रैल से 31 मार्च किया जाता है, जिसको प्रीवियस ईयर में ट्रीट करते हैं। जैसे यहाँ पर 1 अप्रैल 2021 से लेकर 31 मार्च 2022 तक हम इसको प्रीवियस ईयर मानेंगे। प्रीवियस ईयर तब मानेंगे जब मेरा असेसमेंट ईयर 22-23 हो। तो असेसमेंट ईयर जब मेरा 22-23 है, ये असेसमेंट ईयर, तो इससे पी-, पहले आने वाला जो फाइनेंशियल ईयर होगा जो कि होगा 21-22, वो हमारा प्रीवियस ईयर कहलाएगा। ऐसी प्रीवियस ईयर में जो हम इनकम कमाएंगे उसका टैक्स इस असेसमेंट ईयर में देंगे जो कि 22-23 है।
तो अब हमको लगता है कि मेरे प्यारे बच्चों प्रीवियस ईयर और असेसमेंट ईयर को लेकर आपको कोई भी कंफ्यूजन नहीं होगा, कोई भी पंगा नहीं होगा। ये तो ठीक है, बेसिक बातों को हमने चर्चा किया। एक चीज़ को और मैं बता दूं, आपका जो सेक्शंस है मेरे प्यारे बच्चों असेसमेंट ईयर का है सेक्शन 2 सब सेक्शन 9। ये इसलिए बताते हैं क्योंकि ugc net में, ugc net में ये क्वेश्चंस पूछा हुआ है प्रीवियस ईयर में, ठीक है, मैच द फॉलोइंग में। अब प्रीवियस ईयर का क्या है, section 234, 234 previous year, 2 section 2 sub section 9 assessment year, section 2 sub section 34 previous year, ठीक है। तो मेरे प्यारे बच्चों सेशंस को करते हैं यहीं पर समाप्त। धीरे धीरे सेशंस को बड़ा करेंगे, क्लासेस को बड़ा करेंगे। अभी बेसिक चीज़ें सीख रहे हैं तो धीरे धीरे चीज़ों को समझेंगे ताकि आपके ऊपर ज़्यादा बर्डन न बढ़े। आराम आराम से सारी चीज़ों को सीखेंगे और क्लास को धीरे धीरे बड़ा करेंगे। तो thank you so much for supporting my channel PrAcademy। अभी आपका कोर्स है नया, तो इस कोर्स को ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों के बीच शेयर करें मेरे प्यारे बच्चों, जो बच्चे असिस्टेंट प्रोफेसर बनना चाहते हैं और ugc net JRF qualified करना चाहते हैं, ठीक है मेरे प्यारे बच्चों। अगर आपको लगता है कि नहीं मेरा सेशंस वैल्यूबल है और एक बेस्ट कंटेंट प्रोवाइड करने का मेरे पास जज्बा है, एफर्ट है, तो आप मुझे सपोर्ट करें। सपोर्ट करने के लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद कि आप सपोर्ट करेंगे। और हमारे चैनल्स को सबसे पहले देखने से पहले आप लाइक ज़रूर कर देना। जैसे वीडियो ऑन करोगे सबसे पहले लाइक, दोस्तों में तुरंत शेयर, जो आपका दोस्त ugc net commerce की तैयारी कर रहा है, और तुरंत उसी समय सब्सक्राइब। ये तमाम तीनों चीज़ करने के बाद हमारा, अ, चैनल आप देखें, क्योंकि फीस हम नहीं ले रहे मेरे प्यारे बच्चों, पूरा का पूरा कंटेंट फ्री है। पूरा का पूरा कंटेंट क्या है, फ्री है। हम आपको पूरा का पूरा दसों unit ugc net paper 2 का कवर करवा देंगे, ये मेरा वादा है। आपसे बस इतना चाहते हैं कि आपसे मैं कुछ भी फीस नहीं ले रहा हूँ, बदले में कुछ कंसिडरेशंस तो चाहिए। ऐसा थोड़ी होता है कि इंसान कुछ भी बेमतलब का कुछ काम करता है, ये तो नहीं होता है ना। तो आपसे कुछ भी नहीं चाहिए, आपसे सिर्फ चाहिए सपोर्ट। सपोर्ट के तौर पर जब भी चैनल्स पर मेरा वीडियोस देखें कंटेंट का, तो सबसे पहले लाइक कर दे, दोस्तों में ज़रूर शेयर करें। शेयर करने से क्या होगा कि मेरा कंटेंट ज़्यादा से ज़्यादा उन बच्चों तक पहुंचेगा जो बच्चे सही कंटेंट नहीं पढ़ पा रहे हैं, सही बुक नहीं पढ़ पा रहे हैं, सही उनको जानकारी नहीं मिल पा रहा है, उनके पास पहुंच सके। और आप उनके पास तो शेयर करेंगे ही, साथ साथ सब्सक्राइब भी करेंगे और उनसे भी करवाएंगे। बस यही सपोर्ट चाहिए आपको, आपसे। तो PrAcademy में इसी तरह से सपोर्ट बनाते रहें, प्यार देते रहें, सपोर्ट देते रहें। और till then thank you so much for watching my video. This is Pranav Kumar. हंसते रहे, मुस्कुराते रहे, देखते रहे PrAcademy। मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में नए जोश नए उमंग के साथ।